नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको til chauth ki kahani सुनाने जा रही हूँ। किसी नगर में एक साहूकार और एक साहूकारनी रहते थे। साहूकार और साहूकारनी धर्म पुण्य को नहीं मानते थे। इसके कारण उनके कोई संतान नहीं थी। एक दिन साहूकारनी अपने पड़ोसन के घर गई। उस दिन Sakat Chauth था। वहां पड़ोसन Sakat Chauth की पूजा कर कहानी सुन रही थी। तब साहूकारनी ने पड़ोसन से पूछा, तुम क्या कर रही हो? तब पड़ोसन ने कहा कि आज चौथ का व्रत है, इसलिए मैं कहानी सुना रही हूँ। तब साहूकारनी बोली, चौथ के व्रत करने से क्या होता है? तब उसकी पड़ोसन ने कहा, इसे करने से अन्न, धन, सुहाग, पुत्र सब मिलता है। तब साहूकारनी ने कहा, यदि मेरा गर्भ रह जाए तो मैं सवा सेर तिलकुट करूंगी और चौथ का व्रत करूंगी। श्री गणेश भगवान की कृपा से साहूकारनी के गर्भ रह गया। तो वह बोली कि मेरे लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर तिलकुट करूंगी। कुछ दिन बाद कुछ दिन बाद साहूकारनी के बहुत ही सुंदर पुत्र हुआ। तो वह बोली कि हे चौथ भगवान, मेरे बेटे का विवाह हो जाएगा तो सवा पांच सेर का तिलकुट करूंगी। कुछ वर्षों बाद साहूकारनी के बेटे का विवाह तय हो गया और उसका बेटा विवाह करने चला गया, लेकिन उस साहूकारनी ने तिलकुट नहीं किया। इस कारण से चौथ देव क्रोधित हो गए और उन्होंने फेरों से उसके बेटे को उठाकर पीपल के पेड़ पर बिठा दिया। सभी वर को खोजने लगे पर वो नहीं मिला। हताश होकर सारे लोग अपने अपने घर को लौट गए। इधर जिस लड़की से साहूकारनी के लड़के का विवाह होने वाला था, वह अपनी सहेलियों के साथ गणगौर पूजने के लिए जंगल में धूप लेने गई। तभी रास्ते में पीपल के पेड़ से आवाज आई, ओ मेरी अर्धब्याही। यह बात सुनकर जब लड़की घर आई, उसके बाद वह धीरे धीरे सूख कर कांटा होने लगी। एक दिन लड़की की मां ने कहा, मैं तुम्हें अच्छा खिलाती हूँ, अच्छा पहनाती हूँ, फिर भी तुम सूखती जा रही हो, ऐसा क्यों? तब लड़की ने अपनी माँ से कहा कि जब मैं दूब लेने जंगल जाती हूँ तो पीपल के पेड़ से एक आदमी बोलता है, ओ मेरी अर्धब्याही। उसने मेहंदी लगा रखी है और सेहरा भी बांध रखा है। तब उसकी माँ ने पीपल के पेड़ के पास जाकर देखा, अरे यह तो उसका जमाई ही है। तब उसकी माँ ने जमाई से कहा, यहाँ क्यों बैठे हैं? मेरी बेटी तो अर्धब्याही कर दी और अब क्या लोगे?
साहूकारनी का बेटा बोला, मेरी माँ ने चौथ का तिलकुट बोला था, लेकिन उन्होंने वह नहीं किया, इसलिए चौथ माता ने नाराज होकर मुझे यहाँ बैठा दिया है। यह सुनकर उस लड़की की माँ साहूकारनी के घर गई और उनसे पूछा कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला है? तब साहूकारनी ने कहा, हाँ, मैंने तिलकुट बोला था। उसके बाद साहूकारनी बोली, मेरा बेटा घर आ जाए तो ढाई मन का तिलकुट करूंगी। इससे श्री गणेश भगवान प्रसन्न हो गए और साहूकारनी के बेटे को मंडप में लाकर बैठा दिया। साहूकारनी के बेटे का विवाह धूमधाम से हो गया। जब साहूकारनी के बेटा एवं बहू घर आए तब साहूकारनी ने ढाई मन तिलकुट किया और बोली, हे चौथ देव, आपके आशीर्वाद से मेरे बेटा बहू घर आए हैं, जिसमें जिससे मैं हमेशा तिलकुट करके व्रत करूंगी। इसके बाद सारे नगरवासियों ने तिलकुट के साथ सकट व्रत करना प्रारंभ कर दिया। तो हे सकट चौथ, जिस तरह आपने साहूकारनी पर कृपा की, वैसे ही आपका व्रत और पूजन करने वाले सभी भक्तों पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। जय हो सकट चौथ माता की, जय हो गणेश भगवान की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।